पांच एतिहासिक अनाउंश्मेंट किया है सबसे पहला और शायद सबसे जरूरी हिंदुस्तान की हर गरीब महिला को चाहिए वो मजदूरी करे खेती करे छोटा जौब करे हर गरीब महिला को सीधे बैंक अकाउंट में हिंदुस्तान की सरकार साल के एक लाक रुपए देगी कल मैं एक आदिवासी महिला के घर के सामने रुका बातचीत की उनका बेटा पुलीस में भरती होने की कोशिश कर रहा है उसका पेपर लीक होगा पेपर के दिन उसको पता लगेगा कि किसी अमीर बच्चे ने पेपर खरीद लिया और उसकी महनत बेकार गई उसकी मा महीने के दस हजार रुपए कमाती है पच्चेस हजार रुपए का बिजली का बिल था पानी का बिल है पान्च शे घर में वो कपड़े दोने का काम करती है यूपए अमारी सरकार आएगी इंडिया की सरकार आएगी उसी महिला की आमदनी दुगनी हो जाएगी एक लाक रुपए उसके बैंक अकाउंट में हर साल ऑटोमेटिक डायरेक्ट उसके बैंक अकाउंट में जाएगी और वैसे ही हिंदुस्तान में करोणों महिलाओं के साथ करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में साल का एक लाक रुपए आएगा करांतिकारी कदम है ये अगर नरेंद्र मोदी जी अरब पतियों को अरब पतियों को 16 लाक करोड रुपए दे सकते हैं तो हम करोणों महिलाओं को एक लाक रुपए दे सकते हैं दूसरा एतियासिक काम सरकारी वेकंसीज में सरकारी जॉब्स में महिलाओं को 50% आरक्षन हर सरकारी ओफिस में कुछी सालों में आपको 50% महिलाओं दिखेंगे तो हम आपके लिए दर्वाजा खोलने का काम कर रहे है आर्थिक अन्याय हो रहा है आपके साथ हो रहा है महिलाओं बढ़ रही है गैस सिलिंडर के दाम बढ़ रहे हैं पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं हम आपके बैंक अकाउंट में एक लाख रुपे डालेंगे सरकार में आपकी जगे नहीं बनती हम पचास परसेंट रेजरवेशन देख के आपको अंदर दर्वाजा खोल के डालेंगे आशा, आंगनवाडी और मिड़े मील में जो काम करती हैं Central Government का जो भाग है जो शेर है उसको हम दुगना कर देंगे हर पंचायत में एक अधिकार मेतरी को हम अपॉइंट करेंगे वो महिलाओं को उनके अधिकारों के बारे में समझाएंगी और उनके अधिकारों के लिए उनके साथ मिल कर लड़ेंगी और आकरी काम सावित्री फूले जी की जन्म भूमी है तो उनके याद में हम हर डिस्ट्रिक्ट में महिलाओं के लिए हॉस्टल खोलेंगे जो महिलाओं काम करती हैं जॉब करती हैं उनके लिए हॉस्टल खोलेंगे उनको वहाँ पे सिक्योरिटी मिलेगी अच्छा भोजन मिलेगा तो हर डिस्ट्रिक्ट में हमें सावित्रे फूले महिला हॉस्टेल खोलने जा रहे हैं अपने शहर की लेटिस्ट खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं